तो आज हमारा टॉपिक है Microsoft Excel के बारे में ठीक है तो Microsoft Excel क्या होता है तो सिंपल सिंपल से स्टेप में समझ नहीं कुश्च करते हैं कि Microsoft Excel का है सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि what is Microsoft तो Microsoft जो है आपको पता होना चाहिए क्या है इसाफ्ट्वेर डेवेलेपर कंपनी जो के सब्सक्राइब बनाने वाली कंपनी है 1970 फोड़ा सा इंट्रो ले ले लेते हैं Microsoft कंपनी का तो मैं यहां से एक जीपीटी पर चलते हैं और उससे कहते हैं कि हमें एक Microsoft कंपनी का च्छोटा सा इंड्रो दे दुक्त यहां पर हमने क्लिक किया जहां से हमके गूंगल पर और यहां पर हमनेए क्लिक किया और यहां ज़िक किया तो हमने यह आप मुभाइल पर होल सकते हैं लगारा है तो इसको एक प्रॉम्ट दे रहे हम माइक्रोसॉफ्ट कंपनी इंट्रो इन इजी वर्ट यह हमने लिग दिया इसने चोटा सा एक इंट्रों में बनाकर दे दे रहा है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी गांग तो इसमें जैसे अलिखा कि माइक्रोसॉफ्ट कंपनी क्या एक सॉप्वेर बनाने वाली कंपनी किसके लिए सॉफ्वेर बनाती है वह कि देवलप सॉफ्वेर बर computer user computer related लोग जो है इसको इस्तवाल करते हैं उसके लिए वह सौफ़वेर बनाती है तो इसके कई सौफ़वेर बनाए है और यहीं इस कंपणी का परपस है ठीक है तो इसने बना लिए इंट्रो मेरा खाले तो इस चाहिए नहीं गया था तो किया रहा है Microsoft is one of the largest and most well-known टेक्नोलोजी कंपनीज इट वासांड़े इन 1975 और यह दो लोगों ने इसको फांड किया था तो हम यह सकते हैं फांड इन तो यहां पे हम लिख देते हैं फांड़ेट इन 1975 और क्या था कौन से इसके जो मालिक है फांडर्स जो है इसके वह हैं सब्सक्राइब कहीं पर भी आप से हो सकता है फांडर जो है इसके बिल गेट्स है और पावल एलन तो अब दुनिया में रही नहीं है कंतेकाल हो गया है कि कंप्री क्रियेट सॉफ्वेर हार्डवेर अच्छा एंड सर्विसेज डेट हैल्प यूपल बिजनेस तो चीव मौ लेते हैं तो यहां पर लिख देव लगते हैं डेवलप सॉफ्वेर और कंप्यूटर रिसर एंड हार्वेर थी कि दूनों यह बना रहे हैं किसके लिए बना रहे हैं और यह इसके दो मालगान के नाम है अच्छा कि रहें कि इन्होंने जो बहुत जादा पापुलर की ठीक है तो इनी शीजों को हम अपने पास जरा स्लाइट पर लिखने थे तो यहां पर हम ले ले लेते इसको क्लिक करके और यहां पर एक चोटा साम विंडोस और विंडोस पर क्लिक करेंगे तो Microsoft ने इसके जो है किस तरह से इसको create किया और office suit जो है इनका क्यों सा ठीक है तो एक इनका प्रोड़क्त है जिसका नाम है office suit यहां पर निकलिया और यहां से हम लेकर आ रहे हैं इसको यहां पर और फिर इसके बाद हमने इन्होंने cloud services में भी अपना काम कर रहा है तो cloud services को भी ले ले लेते हैं और यहां पर जो है Microsoft का जो है हमने Microsoft Azure जो इसकी एप है जो cloud services में इसके इसके इलावा यहां पर gaming का भी इसका बड़ा रोल है और Microsoft ने यहां से और इनका अब्जेक्टिव क्या एंट इंपावर एवरी पर्सन तो यह हम लिख देते हैं इस कंपनी का जो अब्जेक्टिव है वह यह है अब यह यह चोटा इंट्रोडेक्शन ले लिए इसका के भाई Microsoft कंपनी क्या क्या काम करती है क्या इसके वह सब्सक्राइब कर रहे होते तो एक चोटा इंट्रोडेक्शन यह के सौफ़ेर डेवलेपर कंपनी नहीं है बल्कि यह सौफ़ेर और हाडवेर दोनों बना रही है त इसके फाउंडर बनाने वाले जो थे बिल्गेट्स और पावल एलेंट इन दो शक्स ने मिलके बनाया यह माइक अपना जो सबसे जो बहतरी पूरी दुनिया में का चलता है अपरेंडिंग सिस्टम उसका नाम है विंडोज जो के एक फैमेस ऑपरेंडिंग सिस्टम है और आप लोगों ने भी सीखा टैन एट सेवन और 11 में मौझूद है परसल कंपीटर पर चल रहा होता है इसके इलावा अगर आप ऑफिस सूट जो इनका दूसरा बहुत ज्यादा फैमेस प्रोड़क्ट है जिसको अभी हम सीख रहे हैं जिसमें Microsoft Office को इन्होंने बनाया है इसमे यह डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम सॉट्वेर इसके लावा इसका एक और वर्जन भी आउटलुक तो आउटलुक में जो है यह एक इमेल फिन क्लाइंट अप्लिकेशन है थिन क्लाइं अप्लिकेशन है तो यह सारी चीज़ है इनकी हम यूज कर रहे होते हैं रेगुलर विजनेस है रूण अप्लिकेशन एन इस टॉर डेटा ओनलाइन उसके आप काम कर सकते हैं और गेमिंग में अगर बात की जाए तो इनका जो सबसे हाई प्रोडट्ट है उसका नाम है एक्सबॉक्स एक्सबॉक्स जैसे सोनी वालों का प्लेस्टेशन वन टू थी फॉर है एक्सबॉक्स के नाम से गेमिंग स्टेशन है गेमिंग सर्विसे कंसोल जो बकाइदा एक डिवाइस में सीडी लगा कि आप 3D गेम्स वगरा जो भी चाहें चैल सकते हैं और लाइव स्ट्रीमिंग भी कर सकते हैं और अगर बात की जाए डिवाइस की तो इन्होंने जो लाइक आर्टीफिशल इंटेलिजेंस भी इन्हों इस पर यह काम कर रहे हैं और इन्होंने भी लाउंज भी किया है जैके चैट जीपीटी में ने काफी सारा पैसा अपना लगा है जैट जीपीटी के उपर माइक्रोफ का शेर है इसके इसको भी मैं यूस करके बना कि और अग्मेंटेड डियार और कॉंटम कंपीटिंग पर यह तीन चीज़ें इस टाइम यह इसकी इनकी इन्नोवेशन से मतलब इजादात में शामिल है यह जी और और ऑग्मेंटेड रेलेटी अब ऑग्मेंटेड रेलेटी को सब फिर देखना पड़ेगा इसके इंदर हमें य है कि किसी चीज का जूटा वजूद करना यह देखें अग्मेंटेड वर्चुल रेलेटी मतलब यह लगाता है चर्श्मा और उसके सामने आ जाता है करता है सामने तो कुछ नहीं होता ना जिस इस काल्ड ऑग्मेंटेड रेलेटी मतलब इनको यह लगा दिया आगे अब यह तो इसे दिखा रहे हैं हो सकता है कोई लगा दे लेंस के आगे वो सारी चीजें इस्क्रीन वगरा सब बन जाए इसको दिख रहे हैं कि सक्री और एसको एक्षच कर देता है तो और समझ में आ जाएगा बदंगे कभी इसको अच्छा टॉपिक है मैं इसको एड़ और यह इसके बारे में हम फिर डिसकस करेंगे तो अब इनका उब्जेक्टिव जो है Microsoft Company का यह है कि आप इसके अंदर जो है वह इंपावर करेंगे हर परसन को मादब दुनिया में रहने वाद है इसकाबिल मनाएंगे कि वह अपने आपको या इस पूरे प्लानेट को और इस करेंगे थो टेक्नोलोजी एंड सलूशन मतलब उनको इतने किसम के सॉट्फेर और डिवाइस जैदेंगे कि पूरा जो अर्थ है जो ऑर्गनाजेशन है जो प्लानेट है वह टेक्नोलोजी के अच्छायट शॉड़ को कुरी इएतः और मैक्रोश अच्सव इंट्रो इन disp using yes web लूओ तो माइक्रोश के बारे मैं बतारा है हम तो माईक्रोश्व अक्सलिकर रहे हैं सब्सक्राइब करने में मतलब हिसाब किताब करने में ठीक है वर्ड हमें नहीं कर रहा है लेकिन हिसाब किताब नहीं कर सकते सब्सक्राइब करें यहां पर आ रहे हैं सबसे पहले सब्सक्राइब करेंगे और यहां से इंक्रीज कर लेंगे तो मैं एक्सल को खोल भी लेता हूं सब्सक्राइब करेंगे और यहां से क्लिक करके हम यहां पर यहां पर आने के बाद हमें यह दिखा रहा है यह पूरा इसे इस प्रेडशीट क्या केते हैं स्प्रेडशीट इसमें यह रो को एक नंबर आपके और इसको पॉलम को एक नाम दिया हूए अबिशिदी औलम औरोस से मिलके बंता एक्सल शाल क्ला में वेक्सल मॕझें और स्पूरे को नामें यह थे वर्क शाल के लृट के लॐक उस पूरी को कहते हैं वर्कभुक उस्प्रेइड शीट या वर्कशीट पहले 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 आपको नाम बता है तो यहां पर क्लिक करते हैं तो सेल्स क्या होता है यहां पर एक नया नंबर नाम सुनने को आगया है फार्मुला लिख सकते हैं जो चाहें आप इसके अंदर लिख सकते हैं है किस से अंदर 10 शंव्य वक्तेर्ट मेंड चलते हैं और इसकोना's कि आगये चलते हैं अगे यहां पर किरेंगे यहां पर प्रणा पंक्शनजा पर क्लिछ्य करेंगे कोपी यहां पर जाके हमने यहां पर रखना है और हैं यहां पर एक्सल-करड लक्सल-कल्डम कें है यहां से लट करके यहां से क्लिक क्लिक किया और यहां पर ट्र Keyणुर नुद जा इसके पर चाइट ब्कम सकते हैं तो यहां पर कर रहे हैं इसको यहां से चारच करके जासट हdled करके कॉप ले लिए हमने लगा दिया टैंप्लेट्स और वगर आई सारी सीज़ाय में कर सकते हैं ठीक है यहां से इसका फाइनली इसकी एक बना दिया कि और क्या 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 काव सकता है थिक है तो एक्सल यह पता चला आपको के हम इसके अंदर फॉर्मुला और फंक्शंस भी लिख सकते कर सकते हैं तो हमने आपके सामने भी Microsoft Excel को खोला था और यह आपको नसर आ रहा है सबसे पहले हम देखते हैं कि सकंदर एक पाइल के से क्रियेट करते हैं कि यहां से क्लिक करेंगे से अपर और से फोल्डर बना लिए और वलकि तुम्हारे गृप करते हैं तुम्हारे गृूप बना लेते हैं जतीन के नाम सी बना दें तो इसका नाम हमें रख दिया यहां पर क्लिक कर दिया और लिए लिए ग्लास 01 इंट्रोडक्शन तो यह आपका इंट्रोडक्शन आगया याद रहे माइक्रोफ एक्सल जो है ना तो लेटर सीवी अप्लिकेशन डाकॉमेंडेशन थीसिस के लिए इस्तमाल होता है बलके यह समाल होता है अकांट के लिए शीट के लिए वर शीट के लिए किसी भी बिजनेश के हिसाब किताब को बेहतर तरीके से यह अपने अंदर आर्गनाइब करने के उससाब किताब करने की सलायत रखता है और यही चीज़ हम इसके लिए तो हम puòरफुल बनाते हैं इनके functions इनके features जब हम फंक्शन सीख जाएंगे तो हम एक्सल को बहतर तरीके से आड चलाना सीख जाएंगे तो सबसे पहले मैं आपको बताया कि ये पूरा workbook के लाता है workbook के बाद ये spreadsheet किलाते है spreadsheet के column होते है a b c d i s a 16384 column होते हैं एक worksheets के अंदर 16384 column होते हैं एक worksheet के अंदर 10,48,576 रोज होती हैं एक worksheet के अंदर और जबके सेल्स की तदात इन दोनों को आपस में से खोड़ार भी किया चाड़ा है यह निके आफ भी किया जा सकता है ठीक है कंट्रोल डबली इसकी शॉट किये अग्य तो अब इन कॉलम को रिज़ेस्ट्वेंट भी किया जा सकता है एक से तीन वियू है एक नॉर्मल वियू पेज लेयाओड वियू और एक पेज ब्रेक प्रिवियू अभी आप डिजाइनिं करेंगे। एसे स्लीक हो जाएगा क्लिक करके छोड़ेंगे नहीं पकड़के ऐसे स्लेक्षन कर देगा यह स्विंध कर देंगे पूरा कॉलम के नाम पर क्लिक करेंगे तपहली दो लेक्शा में परों स्क्रों तक लिए नाया समय खॉत क्या करते हैं तो पर चला जाएगा इस पर बटन कर चला जाएगा इस तिरह को मूव कर सकते हैं सेल पॉइंटर जहां रखेंगे वहीं पर टाइब कर सकेंगे अब टाइब करने से पहले हम देखते हैं कि कॉलम को एड़ेस्ट कैसे करते हैं दोनों कॉलम के दर्मियान में अगर अपना एरो लेकर आएंगे तो इस तरह का दो मुवाला एरो आएगा इसको पकड़के आप ऐ लिख रहा है सपुस्ट भी इस्टूटेंट प्रोफाइल तो सब्सक्राइब कर से उसको द्सकुनाबब इस करेंगे तो यहां से होम में जाएंगे क्लिक करेंगे सेल्स में जाके और यहां पर यहां पर यहां पर क्लिक करेंगे और यहां से जाके आपको यहां से नजर आएगा इसको यहां से से जाके और यहां से लिख सकते हैं अब से डालेंगे डालने का तरीका इस तरह से जैसी डेटा लिखेंगे तो इसके डेटा लिखने के बाद आपके दो ऑप्शन होंगे हैं इंटर ensure match औरसिक फोर केंसल कर देगा लिखने के लिखने के एंटर कर देंगे एक लिख दिया थांटे दो अगर आप डारेक्ट चेंज करना शुरू करेंगे तो वह पिछले वाला रिमूफ कर देगा और नया अएट कर देगा यहां पर दो बाते हैं अगर आप अब सो करेक्ट करना है तो keyboard से बाखे माउस चाड़ डिबल क्लिक नहीं करतें तो keyboard से एफ टू का बटन दबाएं एफ टू का बटन दबाएं जैसे दावाएंगे डाव कर सरे अगर ऐड़े बाट बंड भाघ इंटर करदें यह जाएगा अगर डारेक्ट टाइप करेंगे तो पूरा नाम मिद जाएगा ठीक है यह हमने इसके अंदर डेटा आड़ कर दिया डेटा को डिलीट करने का क्या तरीका है अगर आप बेュests्पेस डिलीट का बटन दबा दिलीट अगर आप बैइक डबाएंगे तोsun काम नहीं करेंगे जब आप इसके सेलेक्शन मोड में होंगे तो यह सारे option काम कर रहे होंगे तमझ में आ रहे हैं यह नहीं आ रहे हैं आ रहा है ना ठीक है बाकी डेटा को साइज वगरा करना है वह फॉर्ण साइज वगरा यहां से बढ़ा सकते हैं अपने डेटा को और यहां से अपने फॉर्ण साइज को पंदर कर सकते हैं और सकते हैं और को पाल्फ को सब कर एक इस तरिकाrous में किसी भी किसम की डिट लिखने का तरीका ये है कि यहां पर nov ReDAq कैसे दिखा रहा है और की कम्पीटर में देखना आपने कर देल पेले तारीर नर फूंस अगरmen Do तर्फिर तारीख दिखा रहा है तो इस तर्टीव में लिखने हैं तो अभी हमारे निखा रहा है तारीख महीना साल यहां पर लिखेंगे सब्सक्राइब अभी पंदरा जून 2000 कैसे लिखेंगे पंदरा वन फाइफ इसके बाद ना डॉट यूज करना ना इस पेस उसका ना माइनस कुछ भी यूज नहीं करना एक निशान यूज करना है वैक्सलैश यह लिखेंगे आप यहां पर बैक्सलैश ठीक है और जून का महीना चटा होता ह दो हजार यह डेट लिखने का तरीका है माइक्रोसौफ एक्सल में प्रॉपर्ली ठीक है ना कि सॉरी यह वाला बैक्सलैश नहीं फॉर्वर्ड स्लैश यूज करेंगे कौन सा स्लैश यूज करेंगे वह खुदी कर देगा इस स्टाइल में जैसे निखा रहा है सब्सक्राइब इसके लिखनी है तीन फर्वरी थीन स्लैश फर्वरी का दो दो हजार एक एंडर कर दिया तो यह देखें इसको ऐसे कर देगा ना डॉट ना स्पेस ना बैक्सलैश यह यूज करना है और इस तरह से आप कोई भी डेट इसके अंदर लिख सकते हैं तो पिरहाल माइक्रोसॉफ्ट एक्सल हम यूज करेंगे आगे शीट वगरा डिजाइन करने के लिए डेटा को कैल